हाय बच्चों, welcome to paper hacker YouTube channel. अब BA part one semester two का जो है सब्जेक्ट शिक्षा पढ़ाएंगे हम। BA part one semester two का सब्जेक्ट शिक्षा जो है वो हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या देखेंगे बच्चों, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जो आजकल पूछ रहा है, बहुत कंपलसरी है, ये पूछेगा ही पूछेगा, और बहुत सारे बच्चे कमेंट भी किए हुए हैं। तो उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप टोटल क्वेश्चन का मैंने वीडियो बना रखा है पीछे भी, वो सब भी आप लोग देख लीजिएगा, और जो अभी बना रहे हैं वो भी वी वी आई है, ये भी देख लीजिएगा। और एक बात और, डिस्क्रिप्शन बॉक्स नीचे दिया हुआ है, वहाँ से आप लोग पीडीएफ फाइल इसका डाउनलोड कर सकते हैं, या साइट पे जाके भी वहाँ से पीडीएफ फाइल इसका डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए objective type question by Raj sir. First number question देखिए क्या कह रहा है, कौन अंग्रेजी शिक्षा के द्वारा भारत में ऐसा वर्ग तैयार करना चाहता था जो रक्त व वर्ण में भारतीय हो परंतु रुचि, विचार, बुद्धि और नैतिकता में अंग्रेज हो। ठीक है, देखिए कितना कैसा क्वेश्चन है, ठीक है, कि ये जो कह रहा है कि कौन अंग्रेजी शिक्षा के द्वारा भारत में ऐसा वर्ग तैयार करना चाहता था कि जो रक्त व वर्ण में भारतीय हो परंतु रुचि, विचार, बुद्धि और नैतिकता में अंग्रेज हो, वो जो तैयार करना चाहता था वो कौन था? लॉर्ड मैकाले कि लॉर्ड कर्जन कि लॉर्ड माइकल सैडलर कि उपयुक्त में से कोई नहीं, वो था लॉर्ड मैकाले। लॉर्ड मैकाले ऐसा विचार बुद्धि का नैतिक में अंग्रेज तैयार करना चाहता था। भाषा संबंधी समस्या का समाधान नहीं करने के लिए त्रिभाषा सूत्र पर किस आयोग में अधिक बल दिया गया? राधा कृष्णन आयोग, मुदालियर आयोग, सैडलर कमीशन कि कोठारी आयोग? किस पर बल दिया गया? त्रिभाषा सूत्र पर किस आयोग द्वारा बल दिया गया? तो वो क्या था बच्चों, वो जो था कौन सा आयोग था बताइए, कौन सा आयोग था? मुदालियर आयोग जो था वो ब नंबर था। मुदालियर आयोग जो है त्रिभाषा सूत्र पर आयोग में अधिक बल दिया गया है, मुदालियर आयोग पर। देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, केंद्रीय शिक्षा सलाहकार परिषद, केंद्रीय शिक्षा सलाहकार परिषद ने कब त्रिभाषा सूत्र को प्रस्तुत किया? केंद्रीय शिक्षा सलाहकार ने कब जो है त्रिभाषा सूत्र को जो है प्रस्तुत किया था? वो था 1950, 1956, 1965, 1970। बताइए क्या होगा? 1956 जो है वो त्रिभाषा सूत्र को प्रस्तुत किया। भारत में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा की ओर कदम 1911 में किसने उठाया? बड़ौदा नरेश ने, महात्मा गांधी ने, कोठारी आयोग ने, लॉर्ड मिंटो ने। बताइए कौन आयोग का ये जो है कदम 1911 में जो है उठाया था? वो था बड़ौदा नरेश ने। बड़ौदा नरेश ने जो है ऐसे आयोग को उठाया हुआ था, बड़ौदा नरेश। अब देखिए फाइव नंबर क्वेश्चन बच्चों, देश में मोटे रूप में कितने, मोटे रूप में कितने प्रकार की प्रारंभिक शिक्षण संस्थाएं होती हैं? मोटे रूप में कितने प्रकार की प्रारंभिक शिक्षण संस्थाएं होती हैं? वो होती हैं राज्य की मान्यता प्राप्त व गैर मान्यता प्राप्त संस्थाएं, मान्यता व सहायता प्राप्त संस्थाएं, गैर मान्यता व गैर सहायता प्राप्त संस्थाएं, उपयुक्त सभी। बताइए देश में जो है वो मोटे रूप में कितने प्रकार की प्रारंभिक शिक्षण संस्थाएं होती हैं, ये पूछ रहा है ना बच्चों। तो फाइव नंबर जो है ये बता दीजिए आप लोग कि कितने शिक्षण संस्थाएं होती हैं। ये उपयुक्त सभी होती हैं। कौन कौन? मान्यता प्राप्त और गैर मान्यता प्राप्त संस्थाएं, मान्यता व सहायता प्राप्त संस्थाएं, गैर मान्यता व गैर सहायता प्राप्त संस्थाएं, उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी होते हैं। सिक्स नंबर देखिए क्या कह रहा है, शिक्षा के किस स्तर पर शिक्षा में व्यवसायीकरण पर जोर दिया गया? शिक्षा में किस स्तर पर शिक्षा में व्यवसायीकरण पर जो है जोर दिया गया है, वो कौन सा स्तर था जिस पर जोर दिया गया है? माध्यमिक स्तर, प्राथमिक स्तर, उच्च स्तर, इनमें से कोई नहीं। बताइए वो कौन सा स्तर था जिस पर बल दिया गया था, बता सकते हैं आप वो कौन सा स्तर था? तो यहाँ पर जो वो स्तर था बच्चों वो था चौदह से बीस वर्ष, सोलह से अठारह वर्ष। देखिए सॉरी ये क्वेश्चन मैं करा रहा था six number, seven number question इसके बाद देखते हैं कि शिक्षा के किस स्तर पर शिक्षा में व्यवसायीकरण पर जोर दिया गया था। तो कौन सा स्तर था? माध्यमिक स्तर की, प्राथमिक स्तर की, उच्च स्तर की, कौन सा था? इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा स्तर था बच्चों बताइए? सिक्स नंबर क्वेश्चन का वो कौन सा स्तर था? तो ये जो था वो माध्यमिक स्तर जो था वो व्यवसायीकरण पर इसमें जोर दिया गया था। ठीक है, अब सेवन नंबर देखिए, भारत में माध्यमिक शिक्षा या प्राप्त करने वाले छात्रों की लगभग आयु होती है। माध्यमिक शिक्षा प्राप्त करने वाले छात्रों की आयु लगभग कितनी होती है, यही पूछ रहा है ना। तो चौदह से बीस वर्ष, सोलह से अठारह वर्ष, चौदह से अठारह वर्ष, तेरह से सत्रह। माध्यमिक शिक्षा स्तर के जो आयु है वो छात्रों की कितनी होती है? चौदह से अठारह वर्ष। स नंबर ऑप्शन क्या होगा? चौदह से अठारह वर्ष। नेक्स्ट देखिए एट नंबर क्वेश्चन, माध्यमिक शिक्षा के अंतर्गत कक्षाएं होती हैं। माध्यमिक शिक्षा के अंतर्गत कक्षाएं होती हैं। माध्यमिक शिक्षा के अंतर्गत कितनी कक्षाएं होती हैं बताइए? आठ से दस कक्षा तक कि नौ से बारह कक्षा तक, ठीक है, कि दस से बारह कक्षा तक कि नौ से ग्यारह कक्षा तक। तो तो ये जो होती है वो नौ से बारह तक जो होती है वो शिक्षाएं ये जो होती है माध्यमिक शिक्षा होती है नौ से बारह तक। ठीक है, माध्यमिक शिक्षा के लिए मानकों में कौन सी संस्था लागू करती है? कौन सी संस्था जो है माध्यमिक शिक्षा के मानकों को लागू करती है, वो कौन सी शिक्षा है बताइए? तो वो है एनसीईआरटी कि एनसीटीई कि एआईसीटीई कि इग्नू। तो वो है एनसीईआरटी। क्या है? एनसीईआरटी। नवोदय विद्यालय का संचालन करती है केंद्र सरकार, उत्तर प्रदेश सरकार, प्रदेश सरकार, निजी व्यक्ति। नवोदय विद्यालय जो है वो कौन संचालित करता है? ये जो है नवोदय विद्यालय केंद्र सरकार द्वारा संचालित होती है। किसके द्वारा संचालित होती है? केंद्र सरकार के द्वारा। ठीक है, इलेवन नंबर देखिए, वह व्यक्ति जो हिंदी भाषा, वह व्यक्ति जो हिंदी भाषा के अलावा अंग्रेजी, तमिल व पारसी भाषाओं को बोलता व जानता है उसे क्या कहेंगे? वह व्यक्ति जो हिंदी भाषा के अलावा अंग्रेजी, तमिल व पारसी भाषाओं को बोलता व जानता है उसे क्या कहेंगे? द्विभाषाई, बहुभाषाई, एक भाषाई, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताइए, वह व्यक्ति जो है तमिल भाषाओं का कौन ज्ञाता होगा? जो पारसी भाषाओं को बोलता व जानता भी होगा। ठीक है, तो वो होगा बहुभाषाई। बहुभाषाई जो बहुत सारी लैंग्वेज बोलता हो उसको बहुभाषाई बोलेंगे ना बच्चों। तो वो हिंदी भाषा के अलावा अंग्रेजी, तमिल, पारसी भाषाओं बोलता जानता हो उसे क्या कहेंगे? बहुभाषाई। ठीक है, तो ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों? तो ट्वेल्व नंबर वह क्वेश्चन है, बहुभाषित किससे संबंधित है? बहुभाषित किससे? विभिन्न सोच, सामाजिक अंतःक्रिया, संज्ञानात्मक वृद्धि, उपयुक्त सभी। तो विभिन्न सोच जो है वो बहुभाषित इससे संबंधित है। ठीक है, अब देखते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। बहुभाषित का सबसे बड़ा लाभ है, बहुभाषिता का सबसे बड़ा जो लाभ है वो कौन सा लाभ है ये पूछ रहा है। ठीक है, कि बहुभाषिता का कौन सा लाभ है? यह एक संसाधन है, यह एक रणनीति है, उपयुक्त सभी ए और बी होगा, इनमें से कोई नहीं। तो ये जो होगा स नंबर ऑप्शन बहुभाषित सबसे बड़ा लाभ है, उपयुक्त ए और बी, यह एक संसाधन है और यह एक रणनीति भी है। ठीक है, अब देखिए बहुभाषिता की एक हानि बताइए। बहुभाषिता की जो है एक हानि कौन सी है? यह व्यक्ति व्यक्तिगत कार्य क्षमता बढ़ाती है, यह व्यक्ति सुपर टास्क को बढ़ावा देती है, यह संवाद के समय भ्रम पैदा करती है, और उपयुक्त में से कोई नहीं। कौन होगा? बहुभाषिता की एक हानि जो है हम लोग को बताना है। तो यह जो है यह संवाद के समय जो है भ्रम पैदा करती है। बहुभाषिता की यह हानि हो जाएगी कि यह संवाद के समय भ्रम पैदा करती है। ठीक है, अगला देखिए फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन बच्चों, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या है? फिफ्टीन नंबर जो क्वेश्चन है वो है शिक्षा में पहुंच, एक्सेस व नामांकन किस स्तर की शिक्षा के किस स्तर की शिक्षा बढ़ावा देने के लिए परिचालित हुई है। ठीक है, एक्सेस जो है किस स्तर के शिक्षा देने और किस स्तर के शिक्षा तक।
प्रचालित की गई है? प्राथमिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा, उच्च शिक्षा, उपयुक्त तीन स्तर की शिक्षा। तो तीन स्तर की शिक्षा जो है जो परिचालित की है, ठीक है। समग्र शिक्षा में कौन कौन सी योजनाएं सम्मिलित नहीं है? कौन कौन सी योजनाएं जो है वो सम्मिलित नहीं है, ये बताया गया है, ठीक है। तो सर्व शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, शिक्षक शिक्षा, उच्च शिक्षा। तो उच्च शिक्षा जो है वो योजनाएं सम्मिलित नहीं किया गया है इसमें, ठीक है। उच्च शिक्षा की जो है योजनाएं सम्मिलित नहीं किया गया। अब देखिए सेवेंटी नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है बच्चों। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन जो है वो क्या है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत, संविधान के जो है किस अनुच्छेद के अंतर्गत सभी को समान शैक्षिक अधिकार दिए गए हैं? तो <coughs> वो कौन सा अनुच्छेद है जिसमें समानता का अधिकार, समान शैक्षिक अधिकार दिया गया है? अनुच्छेद 45, अनुच्छेद साढ़े तीन सौ का ए, अनुच्छेद उनतीस का दो और अनुच्छेद छियालीस। तो अनुच्छेद उनतीस का दो जो है ये समान शैक्षिक अधिकार दिए गए हैं, ठीक है बच्चों। तो इसका पीडीएफ फाइल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हाय बच्चों, देखिए यहाँ आगे नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्या कह रहा है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन Objective टाइप में जो है ये भी अच्छा क्वेश्चन है, देखिए ध्यान दीजिए। BA part one second semester का जो है शिक्षा Objective टाइप का क्वेश्चन जो है यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, वर्तमान में शिक्षा अधिकांश विश्वविद्यालयों की एकमात्र समस्या क्या है? वो समस्या क्या है वहाँ देखना है हम लोग कि अधिकांश विश्वविद्यालय जो हैं उनकी समस्या क्या है। पहुंच व नामांकन की समस्या है, ठीक है, अनुचित साधन प्रयोग की समस्या है, कि अनुशासनहीनता की समस्या है, गुणवत्ता की समस्या है। तो ये जो है अनुशासनहीनता की समस्या है, ठीक है बच्चों। छात्र उच्च शिक्षा स्तर पर वर्ष भर किस चिंता और तनाव में रहता है, बताइए। आप लोग तो स्टूडेंट हैं, ये क्वेश्चन उस टाइप से है कि छात्र जो है वर्ष भर शिक्षा स्तर पर किस चिंता व टेंशन में रहता है? पहुंच एक्सेस पर, कि प्रतियोगिता पर, परीक्षा पर अतिरिक्त बल देना, कि उपयुक्त सभी। तो ये जो हो जाएगा ये सभी पर रहता है। छात्र जो चिंता और टेंशन रहता है उसको किस पर रहता है? सभी पर रहता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। थर्ड नंबर क्वेश्चन, उच्च शिक्षा स्तर पर विद्यार्थी के कम नामांकन संख्या व गिरते स्तर के लिए जिम्मेदार है।
उच्च शिक्षा स्तर पर विद्यार्थी के जो है कम नामांकन व गिरते स्तर के लिए जिम्मेदार कौन है? अभिभावक, छात्र स्वयं, विद्यालय प्रशासन, दोषपूर्ण शिक्षा नीति। तो वो जो है हो जाएगा दोषपूर्ण शिक्षा नीति जो है ये गिरते स्तर के लिए जिम्मेदार है। ठीक है, आगे देखते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन बच्चों। फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या है? छात्र असंतोष के अंतर्गत, छात्र जो है असंतोष के अंतर्गत जो है वो जो है आ, कौन सा व्यवहार सम्मिलित है? छात्र के असंतोष के अंतर्गत कौन सा व्यवहार सम्मिलित है? शिक्षकों के प्रति निराधार भाव, महिला साथी के से के साथ दुर्व्यवहार, संपत्ति को नष्ट करना, उपयुक्त सभी। तो ये जो हो जाएगा उपयुक्त सभी हो जाएगा। ठीक है, महिला साथी के साथ दुर्व्यवहार, शिक्षकों के निराधार भाव और संपत्ति को नष्ट करना, ये सभी जो हो जाएंगे वो जो हो जाएंगे व्यवहार सम्मिलित हो जाएंगे। ठीक है, तो भारतीय शिक्षा प्रणाली का दोष क्या है? भारतीय शिक्षा प्रणाली का दोष पूछ रहा है कि क्या दोष है उसका। तो ये है लक्ष्य विहीन शिक्षा, अव्यवहारिक शिक्षा, साक्षरता, उपयुक्त सभी। तो ये हो जाएगा लक्ष्य विहीन शिक्षा। लक्ष्य विहीन शिक्षा जो है यही भारतीय शिक्षा का दोष है। शिक्षा मंत्रालय व विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने छात्र प्रतिनिधियों का एक सम्मेलन आयोजित किया। शिक्षा मंत्रालय व विश्वविद्यालय ने जो है वो छात्र सम्मेलन का जो है एक छात्र प्रतिनिधियों का एक सम्मेलन आयोजित किया। वो कब आयोजित किया? 25 मई उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस मई उन्नीस सौ बहत्तर, दस अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ, अठारह जुलाई उन्नीस सौ छिहत्तर। बताइए कब किया गया? ये जो हुआ 25 मई उन्नीस सौ उनहत्तर को जो है ये हुआ था, एक सम्मेलन आयोजित था प्रतिनिधियों का। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, सेवन नंबर क्वेश्चन क्या है। ठीक है, सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। सेवन नंबर क्वेश्चन यहाँ देखिए, भारत में सम्मिलित परीक्षा प्रणाली को जो वर्तमान स्वरूप है यह किस सन की परीक्षा प्रणाली का रूप है? भारत में प्रचलित परीक्षा प्रणाली जो है, भारत में प्रचलित परीक्षा प्रणाली जो है वर्तमान में जो है वो स्वरूप, वो किस स्वरूप, किस सन की परीक्षा प्रणाली का रूप है? ठीक है, तो बताइए 1830 का, 1832 का, 1835 का, 1874 का, बताइए किसका स्वरूप है? 1800 जो है ये जो है किसका स्वरूप है? 35 का स्वरूप है। ठीक है, 1835 का स्वरूप है। रोजगार की स्थिति में परिवर्तन का मुख्य कारण है। रोजगार की स्थिति में जो है परिवर्तन का मुख्य कारण क्या है? जनसंख्या वृद्धि, अधिक शिक्षा, अधिक अज्ञानता, अधिक सेवाएं। क्या है ये जो है जनसंख्या वृद्धि जो है रोजगार की स्थिति में परिवर्तन का मुख्य कारण है, ठीक है, जनसंख्या वृद्धि, ठीक है। बेरोजगारी को नियंत्रित करने के लिए आवश्यक है, बेरोजगारी को जो है नियंत्रित करने के लिए क्या आवश्यक है? शिक्षा का प्रसार, जनशक्ति नियोजित करना, छात्रों को सुविधा देना, इनमें से कोई नहीं। बेरोजगारी को नियंत्रित करने के लिए क्या करना पड़ेगा बताइए, सोच के बताइए कि बेरोजगारी को नियंत्रित करने के लिए क्या करना पड़ेगा? शिक्षा का प्रसार, जनशक्ति नियोजित करना, छात्रों को सुविधा देना, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा? तो ये जो होगा बच्चों, जनशक्ति को नियोजित करना। जनशक्ति को अगर हम नियोजित कर सकते हैं तो ये बेरोजगारी को इस पे काबू कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। अब देखिए, शिक्षा को समवर्ती सूची में लाया गया संविधान के, शिक्षा को जो है समवर्ती सूची में लाया गया है, यह किस संविधान संशोधन के द्वारा हुआ है, यही पूछ रहा है यहाँ। तो अच्छा क्वेश्चन है, देखिए यहाँ चालीसवें संशोधन द्वारा, बयालीसवें संशोधन द्वारा, चौवालीसवें संशोधन द्वारा, सैंतालीसवें संशोधन द्वारा। तो ये देखिए जो है बहुत सारा जो है बयालीसवें संशोधन के अंतर्गत किया गया है, बहुत सारा चीज़ संशोधन किया गया है। अधिकतर जो हो जाएगा वो बयालीसवें संशोधन के द्वारा ही हो जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिया गया है, वहाँ से आप लोग पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। और ये क्वेश्चन जो था आप लोगों का टेन नंबर क्वेश्चन था, ठीक है। तो नेक्स्ट करते हैं अब। अब बच्चों तो देखिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, स्टार्ट हो गया ना। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पे जो है क्या कह रहा है, ठीक है। तो जनसंख्या शिक्षा के उद्देश्य जो है क्या है, वरना फर्स्ट नंबर क्वेश्चन जो है क्या है कि जनसंख्या शिक्षा के उद्देश्य देखना है हम लोग को कि क्या कह रहा है। जनसंख्या विस्फोट की जानकारी देना, जनसंख्या वृद्धि के कारणों पर प्रकाश डालना, बड़े परिवार का राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पड़ने वाला ज्ञान देना, उपयुक्त सभी। तो ये जो हो जाएंगे जनसंख्या शिक्षा के उद्देश्य जो हो जाएंगे उपयुक्त सभी हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? उपयुक्त सभी। जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में भारत का स्थान क्या है? प्रथम स्थान, तृतीय स्थान, द्वितीय स्थान, चतुर्थ स्थान। तो ये जो है द्वितीय स्थान है। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में क्या है? द्वितीय स्थान दिया गया है, ठीक है। अब देखिए जनसंख्या पर ही क्वेश्चन चल रहा है। जनसंख्या विस्फोट का प्रमुख कारण क्या है? ठीक है, जन्म दर में वृद्धि होना, उत्पादन में वृद्धि होना, शिक्षा की कमी होना, भ्रष्टाचार। तो सिंपल सा है, कॉमन सेंस की बात है कि जन्म दर में जो है वृद्धि हो रही है, इसके वजह से है जो जनसंख्या का यही विस्फोट का प्रमुख कारण है। ठीक है, अगला देखिए, उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के अनुसार भारत के साक्षरता का प्रतिशत है साठ प्रतिशत, अट्ठासी प्रतिशत, बावन प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत। तो ये जो है अस्सी प्रतिशत जो है साक्षरता का प्रतिशत है। ठीक है, अगला देखिए फाइव नंबर, जनसंख्या शिक्षा का संबंध किस आयु वर्ग के छात्रों से है? किस आयु वर्ग के छात्रों से है? ग्यारह से सत्रह वर्ष, सात से ग्यारह वर्ष, सत्रह से इक्कीस वर्ष, इनमें से कोई नहीं। जनसंख्या शिक्षा का संबंध जो है यह किस वर्ग के आयु से है, ये पूछ रहा है ना। तो ग्यारह सत्रह की सात से ग्यारह, सत्रह से इक्कीस, जनसंख्या शिक्षा का संबंध किस आयु वर्ग से पूछ रहा है, तो ये जो हो जाएगा ये कोई आयु, इनमें से कोई नहीं है। ठीक है, अब देखिए यह कथन किसका है कि जनसंख्या परिवार के सही आकार के संबंध में सही अभिवृद्धि करने के लिए प्रेरणा शक्ति प्रदान करती है। Nirmal Sahni, doctor Chandrashekhar, doctor Bhaskar Mishra, doctor V K Rao. ये जन <coughs> कथन ये किसका है? <coughs> सॉरी, जनसंख्या परिवार के सही आकार के संबंध व सही अभिवृद्धि व्यक्त करने के लिए प्रेरणा शक्ति प्रदान की गई है, वह किसकी है, ये पूछ रहा है। तो ये है बच्चों निर्मल साहनी की है। किसकी है? निर्मल साहनी की शक्ति प्रदान करती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन, हमने हमने बहुत प्रगति की परंतु विकास की उपलब्धियों को जनसंख्या वृद्धि ने नगण्य बना दिया। यह कथन किसका है? ये बात सही है कि हमने बहुत प्रगति की, हमने बहुत प्रगति की पर विकास की जो उपलब्धियां हैं वो जनसंख्या वृद्धि ने उसको नगण्य बना दिया है। यह कथन जो है किसका है? श्रीमती इंदिरा गांधी का, राजीव गांधी का, बीपी सिंह का, नरसिंहा राव का। तो ये जो है इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी जो है पॉपुलेशन पर एक कानून भी बनाने वाली थी, जो उस समय बहुत, उस समय आंदोलन हुआ था, उस समय पॉपुलेशन पर वो कानून बनाने वाली थी। इसी से याद कर लीजिए कि ये जो है इंदिरा गांधी का ये कथन है, जनसंख्या पर वो एक पॉपुलेशन पर कानून बना रही थी। अभी तक पॉपुलेशन पर कानून नहीं बनाने वाला है, देखिए फ्यूचर में क्या होता है। जनसंख्या शिक्षा की मुख्य समस्याएं हैं, जनसंख्या शिक्षा की मुख्य समस्याएं जो हैं वो पूछ रहा है क्या क्या है। अभिभावकों का विरोध, अंधविश्वास, अल्पसंख्यकों का मनोविज्ञान, उपयुक्त सभी। तो ये जो हो जाएगा उपयुक्त सभी हो जाएगा इसमें। ठीक है बच्चों, ये जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, उपयुक्त सभी इसका हो जाएगा। ठीक है, तो अब देखते हैं नगरीकरण एक प्रक्रिया है। क्या है नगरीकरण? आर्थिक प्रक्रिया, शैक्षिक प्रक्रिया, सामाजिक प्रक्रिया, राजनीतिक प्रक्रिया। तो ये जो है बच्चों एक सामाजिक प्रक्रिया है। कैसी प्रक्रिया है? यह जो है एक सामाजिक प्रक्रिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन ये जो है, औद्योगिकरण ने निम्न में किसको जन्म दिया? औद्योगिकरण ने जो है निम्न में किसको जन्म दिया है, ये पूछ रहा है। नगरीकरण को, कि नवोरित नवीन अमीर वर्ग को, कि जैटलिन मैन फार्मिंग क्लास को, कि उपयुक्त सभी को। ठीक है, तो ये जो है नगरीकरण को बल देता है। औद्योगिकरण जो है ये जन्म दिया है नगरीकरण को। ठीक है, वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching, thanks for Bareilly.